Namaskar dosto, मैं देव शर्मा। दोस्तों, मैंने आपको नीट का Dress Code बताया था। सिमिलरिटी, आप जब नीट का Dress Code फॉलो करके गए हो तो आपको किसी भी प्रॉब्लम्स का सामना वहाँ पर नहीं करना होगा। तो वैसे ही मैं आज जो है वो AIIMS 2018 का Dress Code बताने वाला हूँ, बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों के लिए। तो आप ज़रूर जानें AIIMS का Dress Code. यदि आपने नहीं जाना तो आपको जो है वो Examination hall में बहुत बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। AIIMS 2018 एक national level medical entrance exam है जिसको AIIMS न्यू दिल्ली हेल्ड करती है। यह एग्ज़ाम 26 और 27 मई 2018 को दो शिफ्ट के अंदर होना है। तो दोस्तों, इस तरीके से जो है वो सारा मामला यहाँ पे होगा। तो मैं आपको सीधे आपको ले चलता हूँ रेस्ट्रिकेटेड आइटम में। तो दोस्तों, इन सभी आइटम्स का आप यदि ध्यान रखोगे तभी जाके जो है वो आप अच्छी प्रकार से Examination hall में बैठ पाओगे, वरना आपकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स का यहाँ पे सामना करना पड़ सकता है। First of following any kind of ornament. तो दोस्तों, किसी भी आभूषण को पहन के आप नहीं जाएं। किसी भी प्रकार के आभूषण को, सिर्फ मंगलसूत्र को छोड़ के आप किसी भी आभूषण को नहीं पहन सकते। नेकलेस को भी आप नहीं पहन सकते हो, बैंगल्स भी नहीं पहन सकते हो। यदि किसी शादीशुदा लड़की यदि एग्ज़ाम दे रही है यदि, तो वो दो या तीन चूड़ियाँ जो है वो डाल सकती है। रिंग्स नहीं पहन सकते हो, चाहे वो किसी भी प्रकार के हो। रिस्ट बैंड नहीं पहन सकते, चश्मा भी नहीं लगा सकते। यदि डॉक्टर की सलाह अनुसार आप यदि लगा के आते हो तो आपको आधा घंटा सेंटर पर पहले पहुंचकर वहां पे अपने जो डॉक्टर के सिग्नेचर हुए हुए प्रमाण पत्रित चेक करवाने होंगे। उसके बाद ही जो है वो आप गॉगल्स डाल के अंदर जा सकते हो। हैंड गियर्स भी जो है वो आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, स्कार्फ भी आप नहीं लगा सकते, जैकेट्स भी नहीं पहननी है। आज के समय में मैं देखता हूँ कि एक शर्ट के ऊपर जो है वो फैशनेबल जैकेट्स लड़कियाँ ज़्यादा पहनती हैं, तो वो भी जो है वो एकदम रेस्ट्रिक्टेड जो है वो आइटम के अंदर आते हैं। तो दोस्तों, ये थे वो आइटम जिनको आपको नहीं पहन के जाना है। तो इन सभी आइटम का यदि आप ध्यान रखोगे तो आपको जो है Examination hall के अंदर किसी भी अनहोनी का जो है सामना नहीं करना पड़ेगा। इसके अलावा मोबाइल, पेजर, कैलकुलेटर वगैरह कुछ भी नहीं लेके जाना। तो दोस्तों, किसी भी प्रकार का डिवाइस भी नहीं लेके जाना है और किसी भी प्रकार के ट्रांसमिशन डेटा भी आपको, जैसे पेन ड्राइव, ब्लूटूथ वगैरह भी आपको नहीं लेके जाना है। यदि भूल से भी आप लेके जा रहे हो तो भी आपको नहीं लेके जाना। यदि आप लेके जा रहे हो तो आप 2018 एग्ज़ाम AIIMS से बाहर हो सकते हो, तो ऐसा न करें। मैंने आपको रेस्ट्रिक्टेड आइटम बता दिए। इसके अलावा भी कई आइटम हैं, जैसे मंगलसूत्र पहन सकते हो और चूड़ियाँ वगैरह का मैंने आपको बता ही दिया। और भी कई चीज़ें हैं जो आप, आपको ध्यान रखनी होगी। तो ये थे वो आइटम दोस्तों। नीचे है आपको घड़ियाँ वगैरह भी नहीं पहन के जाना, किसी भी प्रकार की पॉकेट वॉचिंग वगैरह भी जो है वो नहीं लेके जानी है। दोस्तों, आपको pen, pencil, paper, bag, बोतल आपको कुछ भी नहीं लेके जाना।
When it comes to paper you can only take AIIMS admit card, photograph and original ID proof, ये जो आपको है वो लेके जाना है। तो एडमिट कार्ड लेके जाना है, फोटोग्राफ लेके जानी है एक या दो, एंड ओरिजिनल आईडी प्रूफ जो है वो आपको अपने साथ लेके जाना है। तो इसके अंदर ये थोड़ा चेंजेस है कि भाई फोटोग्राफर और original ID proof admit card के साथ आपको लेके जाना ज़रूरी है। तो ये चेंजेस जो है यही आपको मेरे को आज बताने थे। मैंने ऊपर आपको रेस्ट्रिक्टेड आइटम भी बता दिए एंड जो main admit card, photograph and original ID proof के बारे में जो बात करनी थी वो भी हमने कर ली है। तो दोस्तों इन यदि सामान का आप ध्यान रखोगे तो आप Examination hall में एक पॉजिटिवनेस के साथ जो है वो जा सकोगे एंड किसी भी प्रकार की नेगेटिविटी आपके सामने नहीं आएगी। बस दोस्तों ये इतनी सी एक वीडियो है। अपन आज शाम को ही एक वीडियो और बनाऊंगा, उसके अंदर मोस्ट क्वेश्चन से रिलेटेड बात करेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।